यह एजिक कोईट का सहरा, यह बहुत दूर बहुत दूर एक रोड है, जहां से यह काड़ियां गुजर रही है, उसी रोड से मैं उधर के नीचे आया हूँ, जस्ट आपके लिए यह वीडियो बनाने के लिए, किसी वक्त भी यहां गाड़ी टायर पैंचर हो सकता है, बड़ दूर तक जहां तक आप देखेंगे, आपको दोनों तरफ रोड के सहरा नजर आएगा, बहुत ही गरम सहरा है, लेकिन यह फैबरोरी चाल रहा है, यह मारने के लिए भी कभी भी आ जाता है, गुसा कर जाए तो, इसलिए मैं गाड़ी से उतर के नीचे हर्गीज नहीं मुस्रूफ है, खाने पीने में, कुछ चार पांच इस तरफ है, असलाम अलेकम विवर्ज, I hope आप सब लोग खेरियस होऊंगे, welcome back to my youtube channel, we looks by aftab, friends, मैं इस वाकत मुझूद हूँ, काफी दूर बाहर सहरा में, और आज आपको दिखाने कुश्य करता हूँ, कोईट का सहरा, आज बारिश हुई है, यहां, बड़ा खुश्कवार मुसम है, जैसे आप देख रहे हैं, रोड पे पानी खड़ा हुआ, यह एक चोक बन रहा है, छोड़ी सी रोड है, चारों तरफ से रोड जा रही है, और दूर दूर तक आपको मैदान नजर आएगा, मैं फिलाल गाड मैं बार जाता हूँ, मजीद आपको अच्छा व्यू दिखाता हूँ, अच्छा मुसम है, बड़ा खुश्कवार सा, बड़ी जबरदाश बारिश हुई है, तक्रीबन कोई दो मन्त के बाद कोईद में बारिश हुई है, पानी आप देख सकते हैं, रोड बे खड़ा हुआ एक रोड यह इस तरफ जा रही है, दूर दूर तक जहां तक आप देखेंगे, आपको दोनों तरफ रोड के सहरा नजर आएगा, कोई बिल्डिंग है, कोई उमारते नहीं है यहां, यह बहुत ही गरम सहरा है, लेकिन यह फैबरुरी चाल रहा है, आज फैबरुरी की 11 तार यह बहुत है, उसलिहां से यहां मौसम अच्छा रहा है, अगर आप जून, जुलाई, अगस्त में यहां है, तो यहां खड़ा होना बोड मुश्कल हो जाता है, जूम करके आपको दिखाने कोशरी करता हूँ, जहां तक आपकी नजर जाएगी, आपको रेती रेत नजर आपको एक चीज और दिखाने कुश्छिश करता हूँ, यह आपको जगले नजर आ रहे हैं न, यह तीन चार, यह ओल वेल्स हैं, जिन्हें कुवे कहा जाता हैं हमारी जबान में, यह वो तेल के कुवे हैं, और यह जो पाइपलाइन आपको नजर आ रही हैं यह न, यह करके दिखाने कुछी की है तब आपको नजर आ रहे थे तब आपको नजर आ रहे थे तो इस तरह से ओल वैल होते हैं जहां से यहां है कि गोर्मेंट जो है कुरूड अल प्रोड्यूस करती है और आगे उसे रिफाइन करके रिफाइनरिया लगी हुई उसके बाद आगे कुछी वीडियो कोईट की पड़ी हुई है और इसके अलावा अगर आप किसी टॉपिक पर वीडियो देखना चाहते हैं तो आप कॉमेंट सेक्शन में मुझे बता सकते हैं कोईट के मुतालग मैं इंशाला पूरी कुछी करूँगा उस टॉपिक पर वीडियो बनाने की ल दिल नहीं का रहा गाड़ी की तरफ जाने को गाड़ी मैं खड़ी करके यहां तो बाएर निकल के घूम रहा हूं अच्छा इस तरफ यह कुछ कैमल्स घास की गरत से सहरा में बचारे फिर रहे हैं काफी हैं आगे भी मैं आपको लेके चलता हूं नस्दीक नस्दीक चलके कि मैं अच्छा रस्ता हा जहां से मैं जारहू हो वीडियो ठीक नहीं बने जाए सलिए मैं कैम belki यह एम जो से खड़ी तरह नस्दीक चलके आपको दिखाते हूं अच्छा है मैं के मार्ण के बिल्कुल नस्दीक आ गया हूं बिल्कुत नजदीक से चाल के आपको कैमल दिखाते हैं कितना प्यारा जानवार है मारने के लिए कभी भी आ जाता है गुसा कर जाए तो इसलिए मैं गाड़ी से उतर के नीचे हर्गीज नहीं जाओंगा आप यहीं से देखें कैमल और इंजॉय करें कितनी प्यारी जोड़ी है यार सच बता हूं मुझे खुद कैमल बहुत अच्छे लगते हैं मैं खुद इन्हें देखने के लिए आ जाता हूं और साथ आपको वीडियो दिखाता हूं अब मुझे यह नहीं पता नहीं बुलाते कैसे हैं कि ऊपर यह कपड़ा शपड़ा दिया गया है ठंड से बचाने के लिए ने क्योंकि यहां भी स्टिल ठंड काफी है फैबरुरे चल रहा है एक जोड़ी यह है कैमल की मस्रूफ है खाने पीने में और कुछ चार पांच इस तरफ है आइ थिंक चार है वो भी चार रहे हैं घास्या से और इसके बाद आगे देखें तो आगे तो काफी है अलग अलग वो दो इस साइड पे हैं दो यह नजदीक हैं दो तिन उस से आग इस तरह करके कफी है और सहरा आपने देखना है तो वो देखें जिस तरफ आपकी नजर जाएगी आपको रेत ही रेत नजर आएगी इसे कहते है कोईत यह है कोईत जिसकी करंसी दुनिया में सबसे बड़ी है यह एजिक कोईत का सहरा यह बहुत दूर बहुत दूर एक रोड है जहां से यह काड़ियां गुजर रही है उसी रोड से मैं उधर के नीचे आया हूँ जस्ट आपके लिए यह वीडियो बनाने के लिए आपको कैमल दिखाने के लिए और कोई मकसद नहीं था इदर आने का सहरा में किसी वक्त भी यहां गाड़ी टायर पैंचर हो सकता है बड़ी दुश्वारी हो सकती है बनने के लिए इसलिए लोग यहां बगएर मकसद के नहीं आते बगएर काम के आपको कोई का सहरा अच्छा लाग रहा होगा तो प्लीज वीडियो को लाइक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं बूलिएगा चलें इस वीडियो को करते हैं यहीं इखताम पजीर और आप से मिलेंगे इंशाला नेक्स्ट किसी न्योटोपक के साथ तब तक अपना बहुत ख्याल रखिए और मुझे दीजिये अजास्त अलाहाफिज